हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। कैसे हो आप सभी लोग? आप सभी का welcome study by work online platform पे। आज अपन बात करने वाले हैं संगणक भर्ती को लेकर के। देखो, आप सभी की बहुत ज़्यादा रिक्वायर्ड है और एक के नॉर्मल तरीके से होनी भी चाहिए। क्यों? क्योंकि देखो, जो भी आपकी Job Profile होती है या जिस जॉब में आप जाना चाहते हैं तो उस जॉब के बारे में आपको मतलब मोटी-मोटी बातें पता होनी चाहिए। भाई मेन मेन बात क्या होती है जॉब में, कुछ खास क्या है, तब जाके तो हम लगते हैं ना कि यार ये जॉब परफेक्ट है अपने लिए। तो उसी को लेकर के आज की अपडेट बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाली है अपनी। आज अपन बात करने वाले हैं संगणक भर्ती को लेकर के, इसकी Profile को लेकर के। एक अंदर से मोटिवेशन भी आता है कि हाँ, इस भर्ती में कुछ ऐसा है। एक संगणक भर्ती आप सभी को पता है कि the best vacancy है। आराम से अच्छी खासी छुट्टियाँ मिलती है, अच्छी खासी आप टूर मिलते हैं उसमें कि आप अलग अलग जगह जा सकते हो, लोगों से मुलाकात कर सकते हो, ऐसी जॉब होती है ये। तो चलो हम स्टार्ट करते हैं। देखो, मुख्य बात से आज अपन इस पे टॉपिक, इस टॉपिक पे बात करने वाले हैं। संगणक होता क्या है, इसकी salary क्या होती है, छुट्टियाँ वगैरह कितनी होती है, Promotion वगैरह कैसे होता है और प्रोबेशन कितने साल का होता है, उसमें salary कितनी मिलती है, पूरी बात हम इसमें डिस्कस करने वाले हैं। तो देखो, सबसे पहले बात करते हैं कि संगणक होता क्या है आखिर। भाई आप सभी संगणक की तैयारी कर रहे हो तो संगणक होता क्या है, संगणक के बारे में आपको डिटेल से पता होना चाहिए। वैसे देखो, संगणक का काम क्या होता है। संगणक की ये पोस्ट सबसे अच्छी पोस्ट होती है। संगणक में कार्य होता है जो सैंपल होते हैं, सर्वे होते हैं, जितने भी सैंपल मान लो, आपको उदाहरण के तौर पे बताऊं, जैसे प्रशासन गांवों के संग है, प्रशासन शहरों के संग है, इसमें जितने भी कार्य किए गए हैं, जितने भी इसके डाटा वगैरह है, डेटा को मैनिपुलेट करना, पब्लिश करना, ये काम किसका होता है? ये काम होता है संगणक का। जैसे हम नॉर्मल तरीके से बात करते हैं कि कितने शिशु मृत्यु दर है, कितने बर्थ सर्टिफिकेट बने हैं, कितने डेथ सर्टिफिकेट बने, इनका पूरा लेखा जोखा किसके पास होता है? संगणक के पास होता है। बात आप समझ रहे हो भाई। जितने भी डेटा होते हैं उनको कलेक्ट करना, डेटा का मतलब मान लो अब इलेक्शन आने वाले हैं, तो इलेक्शन के अंतर्गत जितने भी संगणक कर्मचारी हैं, संगणक कर्मचारियों का काम होता है कि जितने भी डाटा इसमें कितनी जनसंख्या है, एनएसएसओ के द्वारा जितना जनसंख्या का मतलब विवरण दिया जाता है तो वो संगणक के द्वारा ही दिया जाता है। संगणक का कार्य मुख्य रूप से है कि मान लो जनसंख्या कितनी है, इसके डेटा को कलेक्ट करो, उनको पब्लिश करवाओ। मेन पब्लिश किससे करवाते हैं? एलडीसी, इनके लिए एलडीसी होता है, उससे पब्लिश करवाते हैं। सो जितना कंप्यूटराइज काम होता है वो एलडीसी का होता है, इनसे जस्ट नीचे वाली पोस्ट होती है।
तो संगणक काम वही होता है, जितने भी डेटा वगैरह हो डिस्ट्रिक्ट में मान लो, अपने मान लो कहीं पर भी मान लो आप अपने गाँव में, डिस्ट्रिक्ट में जितने भी काम होते हैं, जितने भी आपके पास, मतलब ऐसे मान लो कि यहाँ पे डेटा सर्वे का काम होता है, जितने भी डेटा सर्वे होता है, स्टैटिकल डेटा, इसलिए इसमें स्टैटिक ज़्यादा पूछी जाती है। भाई आपको स्टैटिक का नॉलेज होना चाहिए ताकि यार डेटा वगैरह निकालने में आसानी होती हो। सगड़ा काम ये, फिर भी आपके अगर समझ में नहीं आया तो और कमेंट कर देना, भाई को और समझा देगा। अब salary कितनी होती है भाई? राजस्थान सरकार में पहले एनपीएस लागू था, अब एनपीएस लागू नहीं है। न्यू पेंशन सर्विस की बात है, अब ओल्ड पेंशन चालू कर दिए। मतलब डोगरा को क्या करके डोगरा का पेंशन आवे, बा पेंशन चालू पाची कर दी मैंने। यह बात हुई है ओल्ड पेंशन की। अब salary कितनी मिलती है भाई? प्रोबेशन काल में दो साल में, दो साल में अस्थायी तौर पे आपको कितनी मिलती है? अट्ठारह हजार रुपये। अट्ठारह हजार रुपये इसमें पेमेंट मिलता है, सत्रह अठारह के लगभग इसमें मिलता है। बाद में आपकी salary हो जाती है तैतीस हजार रुपये। तैतीस कितने साल बाद में? दो साल बाद में तैतीस हजार रुपये salary होती है। वो सारे एच आर वगैरह आपको मिलने लगते हैं कब? दो साल बाद में मिलने लगते हैं वो। उसमें आपको कटपिटा के अट्ठाईस या उनतीस हजार रुपये आपको इन हैंड salary मिल जाती है। अब ये तो salary की बात हुई। पे मैट्रिक लेवल कितना है इसका? आठ है, ठीक है, अच्छा खासा है। Promotion की बात करते हैं, Promotion किस हिसाब से होता है भाई? आप संगणक में लग गए, मान लो ये भर्ती जो आ रही है इसमें आप संगणक में लग गए, उसके बाद में आपको ये पता लगने के बाद तो एक एक पॉइंट टू पॉइंट का पता चल जाता है, लेकिन पहले भी हमको पता होना चाहिए कि Promotion कैसे होता है। संगणक भर्ती सबसे पहले आप संगणक में लगोगे, उसके बाद में स्टैटिकल इंस्पेक्टर की पोस्ट आपको Promotion के बाद कब मिलेगी? इस संगणक के अंतर्गत कम से कम आप पांच साल तक काम कर रहे हो और अच्छा खासा काम कर रहे हो, पांच साल तक रेगुलरली आप सही काम कर रहे हो, तो Promotion के तहत पांच साल के बाद में आपको स्टैटिकल इंस्पेक्टर की पोस्ट मिल जाती है। फिर इसमें दो या तीन साल तक आप अच्छे से कार्य करते हो, दो साल तीन साल तक, तीन साल तक अच्छा कार्य करते हो, तो उसके बाद में असिस्टेंट स्टैटिकल ऑफिसर की पोस्ट मिल जाती है। फिर मिलती है आपको किसकी? बीएसओ की। ये भर्ती आप डायरेक्ट भी आती है इसकी, आप डायरेक्ट इसमें रिक्रूट भी हो सकते हो और संगणक के तहत भी इसमें आ सकते हो। ब्लॉक स्टैटिकल ऑफिसर है, बीएसओ की पोस्ट है, जिसमें आप सीधे भी जा सकते हो, इसमें Promotion अच्छा खासा मिल जाता है। फिर आता है असिस्टेंट डायरेक्टर की पोस्ट मिलती है। अंतिम इसकी पोस्ट कौन सी होती है आपको शायद नीचे दिख नहीं रहा है, सबसे नीचे नीचे की पोस्ट है, मतलब सबसे ऊपर ही ऊपर की पोस्ट है, अपने तरफ से नीचे नीचे की है, सबसे अच्छी पोस्ट, सबसे अधिकारी की पोस्ट बोलते हैं ना, वो है डेप्यूटी डायरेक्टर की पोस्ट आती है, सबसे अच्छी पोस्ट। लेकिन Promotion के तहत आप कम से कम अगर जाना चाहते हो ना तो बीएसओ तक तो आराम से जा सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। अपनी पूरी मतलब सर्विस में आप आराम असिस्टेंट डायरेक्टर की पोस्ट से आराम से जा सकते हो। अगर आप बीएसओ में सेलेक्ट होते हो, बीएसओ के अंदर जैसे ब्लॉक स्टैटिकल ऑफिस में सेलेक्ट होते हो तो आराम से आप मतलब डेप्यूटी डायरेक्टर की पोस्ट पे जा सकते हो। अब छुट्टियां वगैरह की बात ऐसी है कि कई कई जगह मेरे फ्रेंड्स लगे हुए हैं कि उनके कभी काम होता है तो सैटरडे की छुट्टी नहीं होती है उनको। हालांकि सैटरडे संडे की छुट्टी होनी चाहिए, संडे की तो होती होती है, वो तो फिक्स है, लेकिन सैटरडे के कई बार नहीं होती है, कई कई जगह नहीं होती है, लगभग जगह होती है सैटरडे की छुट्टी। और टाइमली वो बेसिक टाइमली आठ नौ घंटे का ड्यूटी होती है, वही सारी इसमें होती है। लेकिन ये बात है कि संगणक की जो भर्ती है ना, सबसे अच्छी भर्ती है, रियल में अच्छी भर्ती है। आप प्रिपरेशन करोगे, आप बहुत सारे एस्पिरेंट ऐसे बोलते हैं कि हम तो आर्ट्स बैकग्राउंड के हैं, हमारे इकोनॉमिक्स है, तो हम कैसे सेलेक्ट हो पाएंगे इसमें। बहुत सारे एस्पिरेंट ऐसे हैं, आज भी मेरे फ्रेंड है जो आर्ट्स से थे, वो लास्ट भर्ती में 2021 वाली भर्ती में सेलेक्ट हुए हैं आराम से। आर्ट्स का बंदा सेलेक्ट हो सकता है तो कॉमर्स का क्यों नहीं हो सकता, मैथमेटिक्स का क्यों नहीं हो सकता, आराम से हो सकता है। तो ठीक है भाई, आराम से अपनी प्रिपरेशन कीजिए। आपकी अदर क्यूरी हो तो बताइए भाई को, जल्दी उसके लिए वीडियो अपलोड करेंगे दोस्तों। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक जरूर कर देना। हाँ, सबसे मेन बात यही है आप सभी के लिए, मेन बात मैं आपको यूं बता दूं कि जो आपके पास में टेलीग्राम की लिंक नीचे दी गई है उसको ज्वाइन कर लीजिए। अगर आप नए जुड़े हो मेरे साथ में तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए मेरे दोस्त। सबसे इंपॉर्टेंट बात यह कि आप आरएस की प्रिपरेशन करना चाहते हो साथ साथ में, तो आरएस का टेलीग्राम ज्वाइन कर लीजिए, आरएस स्टडी बाय बुड़क, उसको ज्वाइन कर लीजिए। उसमें सारे आपको करंट अफेयर वगैरह, द हिंदू वगैरह सारे अपडेट उसमें मिल जाती है। और रही बात आपको कि संगणक के साथ साथ में जूनियर अकाउंटेंट की भी तैयारी कर सकता हूँ क्या, क्या कर सकती हूँ क्या, तो इसके लिए अपन एक अलग से स्ट्रेटेजी का वीडियो बताएंगे, क्योंकि दोनों के देखो आ, आ, पास पास में ही है, पंद्रह बीस दिन का फर्क होगा, इतना ही ज़्यादा कुछ फर्क नहीं है। तो जो भी एस्पिरेंट तैयारी करना चाहते हैं, देखो जूनियर अकाउंटेंट की वैकेंसी बहुत अच्छी है, बहुत अच्छी है, लेकिन संगणक की भर्ती ऐसा है कि इसमें एक एग्जाम है, इसकी तुरंत ही क्या कर जाएगी इसके, हाँ एक एग्जाम एग्जाम होती है, इसकी एक ही एग्जाम होती है संगणक की। मेन बात यह है कि इसमें जैसे आपके ग्रेजुएट में मैथमेटिक्स होनी चाहिए, या फिर आपके स्टैटिक होनी चाहिए, या फिर आपके इकोनॉमिक्स होनी चाहिए।
ये मेन बात है ग्रेजुएट ग्रेजुएशन में, ये तो आपके पास अनिवार्य है। और आर एस सी I T के बारे में आपको बता दूं, बहुत सारे पूछते हो आप कि आर एस सी I T के अंतर्गत आपने आज फॉर्म फिल कर दिया ना, तो आप जब तक वो आ जाएगा आराम से, आठ दस मिनट तक नॉर्मली आ जाता है आजकल, तब तक हमारी वैकेंसी भी पूरी हो जाएगी। तो फॉर्म फिल करते समय आर एस सी I T के नंबर दिए हुए होते हैं, वो ही लगते हैं उसके अंतर्गत। घबराने की आवश्यकता नहीं है, आपके पास नहीं है तो भी बनवा लो। अगर आप अपेयरिंग में हो, सेकेंड ईयर में हो, तो भी आराम से फॉर्म फिल कर सकते हो, अपेयरिंग वाले अप्लाई कर सकते हैं। बाकी अदर कोई रिक्रूटमेंट होगी तो मैं आपको बता दूंगा कि ये है। तो ठीक है दोस्तों, मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी को जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद।